हर वो बच्चा जो CUET का एग्ज़ाम देने वाला है उसके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि अब समय है भाई इंपॉर्टेंट टिप्स का, क्योंकि CUET के एग्ज़ाम अब बहुत पास आ गए हैं। आज की वीडियो में जो भी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा वो एग्ज़ाम में और उससे पहले आपकी बहुत ज़्यादा मदद करने वाली हैं। देखिए, आखिरी टाइम में हमें बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती है और छोटी-छोटी चीज़ें करना ही हम भूल जाते हैं, इसलिए आज एकदम मैं सिंपल टिप्स आपके लिए लेकर आया हूँ, लेकिन ये सारी टिप्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो सीधा इस वीडियो को चालू करते हैं। Tip number one, user interface. भाई आपको मालूम है CUET का एग्जाम आपका कंप्यूटर बेस्ड है, कंप्यूटर स्क्रीन पर आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, तो कंप्यूटर में कैसे क्या क्वेश्चन आते हैं, इंटरफेस क्या होने वाला है, वो पता होना बहुत ज़रूरी है। कई बच्चे ऐसे होते हैं जो रेगुलर बेसिस पर भाई कंप्यूटर वगैरह यूज़ नहीं कर रहे होते, उनको प्रॉब्लम हो जाती है। तो यूट्यूब पर आपको इससे रिलेटेड वीडियो मिल जाएंगी, नहीं भी मिलती है तो बस इतना याद रखिए कि जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो जैसे ही एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला होगा आराम से स्क्रीन को देख लीजिएगा, जो वहाँ टीचर होंगे वो भी आपको बताएंगे, हर चीज़ को बहुत अच्छे से सुनिएगा कि जो भी सिंबल्स बन के आ रहे हैं स्क्रीन में उनका क्या मतलब है, कैसे हमें आंसर करना है, सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। अगर यूज़र इंटरफेस आपको अच्छे से नहीं पता है तो फिर बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर आप मिस कर देते हैं और प्रॉब्लम हो जाती है। फिर इसके बाद दूसरी टिप इसी से रिलेटेड आती है, प्रैक्टिस करना। देखिए, अगर आप मॉक टेस्ट कर रहे हैं तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन अगर नहीं कर रहे हैं तो टेंशन नहीं लेना है, आप घर में अपनी कॉपी में लिखकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। कहीं तो क्या होगा, आप एग्जाम देने जाएंगे वहाँ पर टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पाता, हम पैनिक करने लग जाते हैं। तो घर में टाइमर लगाकर प्रैक्टिस करिए कि आप जल्दी जल्दी क्वेश्चन कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। अगर कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन आ रहा है तो वहाँ पर आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट तो नहीं हो रहा है। तो प्रैक्टिस आपको करना पड़ेगा। ये चीज़ें अगर हम पहले से कर लेते हैं तो एग्जाम वाले दिन कुछ भी एकदम नया हमारा नहीं हो रहा होता है। स्कूल में बोर्ड से पहले प्री बोर्ड करवाए जाते हैं, उसका एक बहुत बड़ा रीज़न यही रहता है। तीसरी टिप, रिवीजन। अब देखिए, अगर आप ऐसे बच्चे जिसका एग्जाम बहुत ज़्यादा पास आ गया है तो आपको क्या करना है, अब सिर्फ रिवीजन करना है, ज़्यादा नई नई चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे में हम कंफ्यूज हो जाते हैं। रिवीजन पर ज़्यादा फोकस करिए। आप सिलेबस अपना कंप्लीट कर चुके होंगे अभी तक, अगर नहीं करा है तो जल्दी से करके और बस रिवीजन पर फोकस करिए। कुछ नया अगर आप कर रहे हैं तो उसको टाइम कम दीजिए। आप नया अगर कुछ भी कर रहे हैं थोड़ा बहुत करेंगे चलेगा, लेकिन बाकी पूरा टाइम आपका वही लगना चाहिए जो चीज़ आपसे पहले से बन रही है, नहीं तो फिर एग्जाम में प्रॉब्लम हो जाती है। अब दो तीन दिनों में बहुत सारे बच्चों के पेपर स्टार्ट हो रहे हैं, इसलिए रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। फिर अगली टिप से पहले एक और इंपॉर्टेंट बात, कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका डोमेन सब्जेक्ट ऐसा है भाई जिसका पेपर थोड़ा लेट है, तो ऐसे में आपको क्या करना है भाई, अगर आपने अभी तक एक अच्छी क्वेश्चन बैंक नहीं ली है तो आपको ले लेना चाहिए। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, Oswal Gurukul मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, बहुत ही शानदार बुक है, मैंने खुद रिव्यू करी है, बहुत ही प्यारे क्वेश्चन है। ये बुक अब आपको एंड टाइम पर भाई रिवीजन में बहुत हेल्प करेगी, आप इसके क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं, उससे बहुत अच्छी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो ये एक और इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अगर आपके एग्जाम लेट है तो बिल्कुल आपको परचेज कर लेना चाहिए, मैंने खुद रिव्यू किया हुआ है, बुक बहुत ही अच्छी है। इसके बाद अगली टिप है भाई हमारी MCQ tips. आप यूट्यूब पर सर्च करिएगा MCQ tips and tricks, आपको बहुत सारी वीडियो मिलेंगी।
वहाँ पर सिखाया जाता है कि एमसीक्यू को हम और सही तरीके से कैसे अटेम्प्ट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको एलिमिनेशन टेक्निक के बारे में बताया था कि एक एक ऑप्शन को एलिमिनेट करना चाहिए, उससे हमें मालूम चल जाता है भाई कि सही ऑप्शन क्या है। जैसे आपने एक हटाया, दूसरा हटाया, दो ही बचे, तो इसमें आंसर फाइंड करने में आसानी होती है। तो ऐसी बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगी, लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, सिर्फ सही वीडियो को फॉलो करना है। अब अगर किसी वीडियो में आपसे बोल रहे हैं कि ज़्यादातर क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन होता है, तो इन बातों पर मत आइएगा, नेगेटिव मार्किंग भी है। तो सिर्फ सही टिप्स और ट्रिक्स को हम फॉलो करेंगे, ज़्यादा टिप्स आपको देखने को मिलेंगी, ऐसी ट्रिक्स वगैरह कोई ज़्यादा होती नहीं है। लेकिन ये सब वीडियो देखने से क्या होता है, थोड़ा सा ना टाइम मैनेजमेंट में भी हमें आसानी जाती है। फिर इसके बाद अगली टिप है चॉइसेस। ऐसा नहीं है कि आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, आप कुछ क्वेश्चन स्किप भी कर सकते हैं, हम सबको मालूम है CUET में, तो आराम से पेपर करिएगा, जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है कि स्टार्टिंग का एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन आपसे नहीं बन रहा है तो आप डर गए, घबरा गए, या आप जल्दबाजी में कोई भी आंसर लिखने लग गए, टिक करने लग गए। ऐसा नहीं करना है, आराम से सोचना है, टाइम भी सफिशियंट है। टाइम उनके लिए कम है जो एक एक क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा टाइम लगा देते हैं। भाई एमसीक्यू आर या पार होता है, हमें पढ़ते ही से मालूम चल जाता है हमसे आंसर बन रहा है कि नहीं बन रहा है, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, लेकिन याद रखना है चॉइसेस भी हमारे पास हैं, तो जल्दबाजी करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगली टिप है नेगेटिव मार्किंग। आपको पता है नेगेटिव मार्किंग है, तो वही जल्दबाजी में कोई भी आंसर मत लगा देना और क्वेश्चन बहुत अच्छे से पढ़ना। कई बच्चे वहाँ पर नॉट लिखा होता है वो पढ़ ही नहीं पाते हैं, क्वेश्चन ही गलत पढ़ लेते हैं, ऑप्शन ही गलत पढ़ लेते हैं और फिर उसको लगा देते हैं, घर आके मालूम चलता है और वहाँ पर तो क्वेश्चन कुछ और था। तो याद रखिए नेगेटिव मार्किंग है, बहुत आराम से शांति से पेपर करना है। जब आप पेपर करने जाएंगे तो बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आराम से क्वेश्चन पढ़िए, आराम से टाइम देखिए और पहले से अपने दिमाग में सोच कर जाइए कि आप कितने क्वेश्चन में कितना टाइम देने वाले हैं, कैसे करने वाले हैं, तो वहाँ पर आपको कुछ ज़्यादा सोचना नहीं पड़ेगा। तो ऐसे में भाई नेगेटिव मार्किंग में भी ज़्यादा मार्क्स आपके कम नहीं होंगे। इसके बाद अगली टिप भाई फंसना पक्का है। हमने Term 1 की फंसना पक्का है सीरीज बनाई थी, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, उसमें हमने एमसीक्यू कवर कराए सारे एनसीईआरटी के। अगर वो आप कर लेते हैं तो जितने भी चैप्टर की फंसना पक्का आई हुई है Term 1 की, वो सारे चैप्टर के एमसीक्यू आपके हो जाएंगे। फंसना पक्का है ट्वेल्थ में आपकी बहुत हेल्प करी, आपको मालूम ही है। लेकिन बस एक चीज़ याद रखिएगा, बोर्ड एग्जाम में आपके टाइमलाइंस बॉक्सेस से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं, तो उसे हमने फंसना पक्का है में कवर नहीं करा था, तो वो आप अलग से करेंगे। बाकी पूरे चैप्टर आपके कवर हमने कर दिए हैं और बहुत सारे चैप्टर्स आए हुए हैं बहुत सारे सब्जेक्ट के, तो फंसना पक्का है Term 1 का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद आखिरी टिप टेलीग्राम। टेलीग्राम पर हमारा पूरा एक ग्रुप बना हुआ है इसी से रिलेटेड, तो उसको बिल्कुल से आप ज्वाइन करिए। उसको अगर आप ज्वाइन करते हैं, और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अभी दिल्ली यूनिवर्सिटी में हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो आप ही की तरह CUET exam दे रहे हैं, तो उनसे अगर आप बात करेंगे कोई भी आपकी प्रॉब्लम होगी तो वो भी सॉल्व हो जाएगी। तो इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ में एक Google Form का भी लिंक है, वो Google Form भी ज़रूर से भरिएगा।
बहुत जल्दी हम हायरिंग का प्रोसेस चालू करने वाले हैं, तो हमें आपके ईमेल एड्रेसेस चाहिए जिससे आपको ईमेल आ जाएगा जब भी हम अपनी हायरिंग का प्रोसेस चालू कर रहे होंगे। इसी के साथ इस वीडियो को मैं खत्म करता हूँ। I hope आपको हेल्प मिली होगी। आप सभी को आपके एग्जाम के लिए ऑल the best. ऊपर CUET रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो मैं डाल रहा हूँ, उसको देखना मत भूलिएगा।